हेलो my dear ones, आज इस वीडियो में बात करने वाली हूँ subconscious mind की रीप्रोग्रामिंग के बारे में। हम सभी अपने subconscious mind को रीप्रोग्राम करना चाहते हैं, क्योंकि ये जब गलत तरीके से प्रोग्राम हो जाता है तो गलत गलत ऑटो सजेशन भेजता है हमें, गलत गलत ऑटो इमेजेस भेजता है, फालतू की अर्जेस भी भेजने लग जाता है। तो जब ये गड़बड़ कर रहा होता है तो हमें समझ में आ जाता है कि इसके अंदर कुछ इस तरीके के पैटर्न्स बन गए हैं कि बस अब उन पैटर्न्स की जगह नए पैटर्न्स बनाने हैं ताकि हम अपने subconscious mind को रीप्रोग्राम कर सकें और फिर से उसे डायरेक्शन दे सकें कि बस आप इस डायरेक्शन में काम करना है, क्योंकि ये है तो बहुत पावरफुल। इसकी पावर्स को सही जगह लगाना होता है और वो सही जगह तो हम ही डायरेक्शन देंगे ना, क्योंकि आफ्टर ऑल हम ही मास्टर हैं अपनी लाइफ के। सो आज हम सीखेंगे कि कैसे हम अपने subconscious mind को रीप्रोग्राम कर सकते हैं, वो कौन-कौन से तरीके हैं जिससे subconscious mind ईजीली रीसेट हो जाता है। हम इस वीडियो में सीखना शुरू करेंगे। उससे पहले आप ऐप को डाउनलोड कर लीजिए ताकि आप डेली ब्रीदिंग एक्सरसाइज करें, मेडिटेशन करें, अफर्मेशंस करें, क्योंकि इससे भी आपका subconscious mind रीसेट होता है। डियर डिप्रेशन लेट्स ब्रेकअप, जो कि एक मास्टरपीस है, ज़रूर पढ़ें और पढ़ाएं। तो चलिए सीखना शुरू करते हैं। तो तरीका है अफर्मेशंस। जी हाँ, अफर्मेशंस। अफर्मेशंस क्या है? अफर्मेशन है एक ग्रुप ऑफ पॉजिटिव वर्ड्स, यानी कि ऐसे पॉजिटिव शब्द की आर्मी जो किसी भी मुसीबत में आपको प्रोटेक्ट करना शुरू कर देती है। अब अफर्मेशंस बहुत ही अच्छा ज़रिया है अपने subconscious mind को ये बताने का कि आप क्या चाहते हैं, क्योंकि subconscious mind में आपको कॉन्शियस माइंड से पास कर कर कुछ चीज़ फीड करनी होती है और फिर जो भी चीज़ आपके subconscious mind में फीड कर देते हैं आप, तो subconscious mind क्योंकि वो ऑटो पायलट मोड पर चलता है, सो वो ऑटो सजेशंस के रूप में आपकी हेल्प करता रहता है। सो आपको अपनी कस्टमाइज अफर्मेशंस लिखनी होती हैं कि आप अपनी लाइफ में क्या चाहते हैं, क्योंकि ये तो आप ही को पता होगा कि आप किस डायरेक्शन में अपने subconscious mind की पावर को लगाना चाहते हैं। तो आप अपनी अफर्मेशन लिखें। आप अफर्मेशन कैसे लिखते हैं? अफर्मेशन लिखना प्रेजेंट टेंस में लिखना होता है, बिना नो का इस्तेमाल करे लिखना होता है। आप अगर एब्सोल्यूट फॉर्म में नहीं लिखना चाहते हैं तो आप प्रोग्रेसिव लिखें, जैसे कि हेल्थ के लिए लिखना है आपको तो मैं हेल्दी हूँ, तो ये क्या होगा कि कॉन्शियस माइंड से रिजेक्शन आ जाएगा, क्योंकि कॉन्शियस माइंड अभी क्या कहेगा कि आप हेल्दी तो हो ही नहीं। अगर आप इसको ऐसे लिखेंगे कि मेरी हेल्थ हर दिन बेटर होती जा रही है और मैं बहुत ही जल्दी पूरी तरह से हेल्दी हो जाऊंगी, सो यहाँ पर कॉन्शियस माइंड से ये पास हो जाएगा और आपके subconscious mind में जाने देगा वो। तो आपको अफर्मेशन ऐसे, या आप अफर्मेशन किसी का रेफरेंस लेकर भी लिख सकते हैं कि जैसे अगर आपको कोई गोल अचीव करना है, कोई जॉब आपको चाहिए, कोई एग्ज़ाम क्लियर करना है, उसमें कि अगर वो इस एग्ज़ाम को क्लियर कर सकता है, कोई भी ऐसे नाम लेकर, तो मैं भी कर सकता हूँ। तो जब हम किसी का रेफरेंस देते हैं तो भी ये पॉसिबल लगता है। तो हम रेफरेंस उठाकर भी अपनी प्रोग्रेसिव अफर्मेशन लिख सकते हैं और कुछ तो एब्सोल्यूट फॉर्म में भी चल जाती हैं जो ऑलरेडी कुछ चीज़ हमने अचीव कर ली होती है, हम एक ऐसे लेवल पर होते हैं। सो ये डिपेंड करेगा कि आप कौन से लेवल पर हैं, तो अपनी कस्टमाइज अफर्मेशन लिखें और उस अफर्मेशन को आप रात को सोने से पहले और सुबह जागने के बाद उसे रिपीट करें। अफर्मेशंस को रिपीट जब आप करते हैं पूरे कन्विक्शन के साथ, पूरे विश्वास के साथ, यानी कि आप जो शब्द बोल रहे हैं उस शब्द की एनर्जी को फील करते हुए जब आप अफर्मेशन को रिपीट करते हैं तो उससे आपका subconscious mind बहुत जल्दी प्रोग्राम हो जाता है। और है विजुअलाइजेशन। जब आप अपने आउटकम को विजुअलाइज करते हैं कि आप अपने subconscious mind को जिस चीज़ के लिए प्रोग्राम करना चाहते हैं तो आपको आपका आउटकम पता होना चाहिए। सो, आप जब आउटकम को विजुअलाइज करते हैं, आप प्रोसेस को भी कर सकते हैं कि आप कोई स्टेप लेना चाह रहे हैं तो आप उसको भी अपने आप को एक्शन लेते हुए विजुअलाइज कर सकते हैं। और मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है कि उन एक्शंस का आउटकम क्या निकलेगा उसको विजुअलाइज। सो विजुअलाइज करते वक्त आपको अपनी पांचों सेंसेस को इन्वॉल्व करते हुए, ऐसे कि उसमें आप क्या देख रहे हैं, उसमें साउंड क्या है, उसमें आपकी फीलिंग्स क्या हैं, ये सब आपको जो है ना ध्यान रखना है, क्योंकि आप जितना ज़्यादा उसको रियल बनाएंगे विजुअलाइज करते वक्त, उतना ज़्यादा आपके ब्रेन के लिए वो रियल लगता है। सो, आप जानते ही हैं कि अभी भी कितना भी इवॉल्व हो गया हो हमारा माइंड, लेकिन वो अभी भी रियलिटी और इमेजिनेशन में कोई ख़ास डिफरेंस नहीं कर पाता, वो एक ही तरीके से उनको ट्रीट करता है। सो, जब आप विजुअलाइज करते हैं किसी भी आउटकम को जो भी आपको चाहिए, तो उससे आप लगातार अपने subconscious mind को फीड कर रहे होते हैं। जितना क्लियर आपका स्पेसिफिक स्क्रिप्ट के साथ विजुअलाइजेशन होता है उतना ज़्यादा अच्छा होता है। इसी तरीके से और तरीका है ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस। जब भी आप ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करते हैं, अपना ग्रैटिट्यूड जर्नल लिखते हैं आप, या फिर ओरली भी ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करते हैं, तो उससे आपके अंदर हैप्पी हार्मोन्स का लेवल बढ़ता है, आपके अंदर सेफ्टी बढ़ती है, क्योंकि हमारा ब्रेन सेफ्टी मैकेनिज्म पर काम करता है, उसका प्राइमरी मोटिव आपको सेफ रखना है। और जब भी आप ग्रैटिट्यूड कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है कि आप अपने ब्रेन को लगातार बता रहे हैं कि आप सेफ हैं, आपकी लाइफ में आप खुश हैं, आपकी लाइफ में वो सब कुछ है जिससे आप सुरक्षित और खुश रहते हैं। सो ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करना इसलिए इंपॉर्टेंट होता है ताकि हमारा जो फियर ब्रेन है, जो लिम्बिक सिस्टम है, वो शांत रहे। सो ग्रैटिट्यूड की एनर्जी हमें बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स रखती है। सो बार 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 आप ग्रैटिट्यूड प्रैक्टिस करेंगे तो आप अपने subconscious mind को लगातार फीड कर रहे हैं कि आप अपनी ज़िंदगी से खुश हैं, तो वो अपने आप ही आपके अंदर छोटी-छोटी सी कोई भी आप एक्सप्लोर करेंगे नई एक्टिविटीज़, किसी के भी साथ होंगे तो आपको ग्रैटिट्यूड की एनर्जी ही फील कराएगा, यानी कि आपकी पूरी बॉडी में कंफर्ट ही कंफर्ट आप फील करेंगे।
और तरीका है मेडिटेशन एंड माइंडफुलनेस। यस, जब भी आप मेडिटेशन करते हैं आप माइंडफुल रहते हैं, किसी भी तरीके की कोई भी ग्राउंडिंग टेक्निक है ना, आपका माइंडफुल ईटिंग या सेंसेस रिलैक्सेशन, किसी भी तरीके का आप चाहे गेजिंग मेडिटेशन है या गाइडेड मेडिटेशन है, कुछ भी करते हैं, सो आपको पता है इससे आपके अंदर सेरोटोनिन लेवल्स बहुत हाई रहते हैं, आपके अंदर पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिव रहता है, आपका माइंड एकदम रिलैक्स रहता है। तो जब आपका माइंड रिलैक्स रहता है तो वो चीज़ों को ईजिली सीख जाता है। आप जो भी कुछ अपने subconscious mind में फीड करना चाह रहे होते हैं सो वो बहुत ही आसानी से अंदर चला जाता है। सो इससे भी आप अपने subconscious mind को लगातार मैसेज दे रहे हैं कि आपकी लाइफ से थ्रेट्स बिल्कुल मिनिमाइज हैं आपकी लाइफ में और आपकी लाइफ में खुशियाँ ही खुशियाँ हैं। और आप अपने ब्रेन को इन अ वे रिलैक्सेशन से नई नई चीज़ों को एक्सप्लोर करने की अपॉर्चुनिटी भी दे रहे होते हैं। और इससे आपका क्योंकि स्ट्रेस लेवल बिल्कुल डाउन रहता है, आपके अंदर किसी भी तरीके का जब आप एकदम रिलैक्स मोड में रहते हैं तो कॉन्फ्लिक्ट कम से कम होता है, आपके अंदर की कैपेबिलिटीज़ बढ़ जाती है, आपके अंदर की मेंटल पावर, आपका सेल्फ कंट्रोल बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और आप बहुत ज़्यादा अवेयर रहते हैं। और अवेयर रहकर आप राइट चॉइसेस करते हैं और राइट चॉइसेस से जब आप अपने उन एक्शंस के ज़रिए आप लगातार एक मैसेज कन्वे कर रहे होते हैं अपने subconscious mind को, जो भी आपके अंदर जा रहा होता है वो अच्छे से सेटल होता है और जब वो अच्छे से सेटल होता है तो वो अच्छे से ही आपके काम आएगा। और देखिए क्या तरीका है पॉजिटिव सेल्फ टॉक की, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप हर वक्त अफर्मेशंस नहीं कर सकते। हम अपने आप से दिन भर में सबसे ज़्यादा बात करते हैं। अगर हमारा सेल्फ टॉक पॉजिटिव होगा, हमारे इंटरनल डायलॉग्स एकदम से पॉजिटिव होंगे, करेक्ट होंगे, तो उससे क्या हो रहा है कि हम जो भी फीड कर रहे हैं, हमारा माइंड एक टेप रिकॉर्डर की तरह, एक वीडियो टेप रिकॉर्डर की तरह है। सो हम उसमें अपनी सेंसेस के थ्रू बार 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 जो भी कुछ रिकॉर्ड करते हैं वो बस उसी को ही प्ले करना स्टार्ट कर देता है। कभी वो विजुअल्स में प्ले करता है, कभी ऑडियो में प्ले करता है। तो आपकी जो सेल्फ टॉक है अंदर अंदर चलती रहती है, है ना। सो वो आपकी पॉजिटिव होनी चाहिए। पॉजिटिव का मतलब टॉक्सिक पॉजिटिविटी से बात नहीं कर रही हूँ, पॉजिटिव का मतलब मैं रियलिस्टिक से बात कर रही हूँ। तो जब भी आपकी ये रियलिस्टिक वे में पॉजिटिव सेल्फ टॉक होती है सो ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती है क्योंकि लैंग्वेज बहुत मैटर करती है। आपकी फॉल्टी लैंग्वेज आपके अंदर थ्रेट को एक्टिवेट कर देती है और आपका फियर ब्रेन एकदम से एक्टिव हो जाता है और आप उस सिचुएशन में एंक्शियस फील करने लगते हैं, स्ट्रेस में आ जाते हैं। आप कई बार उन चीज़ों को करते नहीं हैं, एस्केप लेने लगते हैं जिनको करना आपके लिए आसान हो सकता था। तो आपकी रियलिस्टिक पॉजिटिव थॉट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इसी तरीके से हिप्नोथेरेपी, हिप्नोथेरेपी एक बहुत ही ज़्यादा अच्छा तरीका है अपने subconscious mind को रीप्रोग्राम करने का। जैसे मैं हिप्नोथेरेपी करती हूँ अपने क्लाइंट्स की, तो उनके अंदर बहुत सारे सप्रेस्ड इमोशंस होते हैं, बहुत सारा ऐसे इमोशंस उनके अंदर होते हैं, ट्रॉमा होता है किसी के अंदर, अलग-अलग लाइफ के एक्सपीरियंसेस उनके अंदर भरे हुए होते हैं। सो हिप्नोथेरेपी से जब हम उनको उनके पास में लेकर जाते हैं, उनके अंदर जो सप्रेस्ड इमोशंस होते हैं उसको रिलीज़ कराते हैं, तो लोगों के बहुत ही अच्छे एक्सपीरियंस रहते हैं। उनकी सालों से जो परेशानी उनके अंदर अनकंफर्टेबल फीलिंग्स थी वो सब आसानी से रिलीज़ हो जाती हैं। और फिर जब हम उसके बाद नए सजेशंस उनके अंदर फीड करते हैं, सो क्योंकि subconscious mind जब हिप्नोटिक स्टेट में हम कंबाइन कर कर उससे बात करते हैं तो वहाँ पर क्या होता है, वो ओपन होता है बहुत ज़्यादा सजेशन के लिए, क्योंकि अल्फ़ा स्टेट ऑफ माइंड एक ऐसी स्टेट ऑफ माइंड होती है जहाँ पर आपका subconscious mind सजेशंस के लिए बहुत ओपन हो जाता है और आपके कॉन्शियस माइंड को भी बैक सीट दे दी जाती है, तो वहाँ पर उसका इंटरफेरेंस भी नहीं होता। तो हम आपके subconscious mind में वो नए पैटर्न्स ईजिली बना सकते हैं जो आप चाहते हैं कि ऑटोमेशन पर चले जाएं। सो हिप्नोथेरेपी एक बहुत ही अच्छा वे होता है। आप घर में कैसे अपने आप को हिप्नोटाइज कर सकते हैं, सेल्फ हिप्नोसिस के ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, आप वो देख लीजिए। और है सबलिमिनल मैसेज। ये मैसेजेस वो होते हैं जो बैकग्राउंड में चलते हैं। जैसे आपने अपना जो भी है आ, कुछ अपने आप से आप माइंड सेट करना चाहते हैं अफर्मेशंस के रूप में या पूरी एक डिटेल स्टोरी स्क्रिप्ट के रूप में आपने रिकॉर्ड कर लिया उसे, तो आप ना उसे बैकग्राउंड में ऐसे चला रहे हैं, जैसे कि आप कुछ वर्क भी कर रहे हैं तो जैसे म्यूज़िक चलता है ना बैकग्राउंड में, इस तरीके से आप जो है ना चला रहे हैं उसे, ताकि धीरे धीरे बार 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 स्लोली वो आपके subconscious mind में जा रहा है। तो इससे, या आपने कोई स्टोरी लिख ली, पूरी स्क्रिप्ट लिख ली, तो ये आप स्क्रिप्ट की फॉर्म में, स्टोरी की फॉर्म में भी लिख सकते हैं, या आप ऑडियो में भी स्टोर कर सकते हैं अपनी अफर्मेशन के रूप में, या पूरी स्टोरी ऐसे बताकर आप क्या चाहते हैं आपने रिकॉर्ड कर लिए और वो बैकग्राउंड में चल रहे हैं, दिन में कई बार आपके सुनने जा रहे हैं, वो धीरे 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 आपके अंदर डीपली चले जाते हैं और आपके बिना कॉन्शियस एफर्ट्स के पता भी नहीं चलता, कुछ ही दिनों में आपके अंदर वो चीज़ फीड हो जाती है। क्योंकि जो भी चीज़ बार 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 हम चाहे स्लो मोशन पर भी सुनते रहते हैं, है ना, सबकॉन्शियसली भी सुनते रहते हैं, तो वो धीरे धीरे हमारे अंदर सेट हो जाती है। इसी तरीके से एक है हैबिट फॉर्मेशन, नई नई हैबिट्स को बनाना। तो हैबिट बनती कैसे हैं? जो भी चीज़ आप रिपीट करना शुरू कर देते हैं, हर रिपीटेशन से आपके अंदर वो पैटर्न स्ट्रांग हो रहा होता है और स्ट्रॉन्ग पैटर्न ही आपकी हैबिट होते हैं। तो आप जो भी कुछ अपने subconscious mind से ऑटोमेशन पर कराना चाहते हैं, कुछ दिनों के लिए आपको कॉन्शियस एफर्ट डालने पड़ेंगे। कॉन्शियस एफर्ट डालने में इतना ही है कि आइडेंटिफाई कीजिए कि आप क्या बनाना चाहते हैं और उसको बस उस प्रोसेस को स्टार्ट कर दीजिए और उसे रिपीट कीजिए, आपकी हैबिट फॉर्म हो जाएगी। और आपको पता ही है ऑटोमेशन यानी कि हैबिट्स पर ही हमारा subconscious mind काम करता है। इसी तरीके से जर्नलिंग, जर्नलिंग करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इसमें आप पॉजिटिव जर्नल भी लिख सकते हैं जो कि एक ग्रैटिट्यूड जर्नल जैसा ही हो जाता है, या आप अपनी थॉट्स को भी लिखते हैं। जैसे आपने अपनी थॉट्स को लिखा, आपके अंदर कोई नेगेटिव थॉट आ रही है, कोई इमोशन आ रहा है, आपने उसे लिखा। अब आपने देखा कि ये थॉट एक इरेशनल थॉट है, रियलिस्टिक नहीं है, इसमें बहुत सारा फियर, एंग्जाइटी का एलिमेंट है, तो आपने उसका काउंटर थॉट लिखा उसके सामने। आपने देखा कि इसको डिफरेंट पर्सपेक्टिव से कैसे हम ल-, सोच सकते हैं इसी सेम सिचुएशन में। जैसे फॉर एग्जांपल आपने कॉल किया किसी को, उसने कॉल नहीं उठाया आपका, तो आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली आ रहा है कि इसने मेरे को इग्नोर कर दिया।
अब ये आपका एक डिफरेंट वर्जन है ना कि उसने आपको इग्नोर कर दिया। आपको कैसे पता चला कि दूसरी लोकेशन पर बैठा हुआ इंसान जिसने आपका फ़ोन नहीं उठाया उसने आपको इग्नोर ही किया है? हो सकता है उसका फ़ोन साइलेंट पे हो, कहीं छूट गया हो, वो कोई इंपॉर्टेंट मीटिंग में हो, इमरजेंसी में हो, बहुत सारी सिचुएशन हो सकती हैं। लेकिन आपने सिर्फ माइंड रीडिंग किया, आपने ऐसा हो सकता है कि खुद किसी के साथ किया हो, इस वजह से वहाँ से बायस होकर ये थॉट आपके दिमाग में बना, या हो सकता है आपने किसी और को ऐसा करते हुए देखा हो तो इसलिए वहाँ से इन्फ्लुएंस होकर आपके दिमाग में थॉट आया। बट ये एक तरीके की माइंड रीडिंग है, आप गेस कर रहे हैं। तो आप इसी में ही ऑल्टरनेटिव पर्सपेक्टिव लिखें कि और क्या हो सकता है, उसके साथ क्या प्रॉब्लम हो सकती है जिसकी वजह से वो फ़ोन नहीं उठाए। तो इससे ज़रूरी नहीं है कि सामने वाले का आपको रियल जो एक्शन के पीछे का मोटिव है वो पता चल जाएगा, बट आपके दिमाग में उल्टे सीधे खुराफात नहीं होगी। आप सही तरीके से सोचना सीखते रहेंगे, क्योंकि अब आपके कंट्रोल में तो होता नहीं ना दूसरे के एक्शन, उसके रिस्पॉन्सेस, लेकिन आप अपना दिमाग सेंटर में रखें, इसलिए ज़रूरी है कि डिफरेंट व्यू से उस चीज़ को देखना। तो ऐसे ही अलग-अलग सिचुएशन में कि आपने थॉट्स लिखा, अपना डॉक्यूमेंट किया और उसी सिचुएशन में आप और कैसे सोच सकते हैं, कैसे रिस्पॉन्स दे सकते हैं, या जो इमोशन आपने लिखा उसको रिलीज़ करके आप डिफरेंट इमोशन को कैसे क्रिएट कर सकते हैं, वो सब चीज़ें जब आप जर्नलिंग करते हैं इस तरह से तो ये बहुत ज़्यादा हेल्प होती है। तो मल्टीपल वे में आप जर्नलिंग कर सकते हैं। सो, किसी भी तरीके से इनमें से आप अगर ये सब करते हैं तो आप अपने subconscious mind को रीप्रोग्राम करते हैं। देखिए, रीप्रोग्राम करने में री आ रहा है ना, प्रोग्राम तो वो है ही ऑलरेडी, और जब आपको लग रहा है कि वो प्रोग्रामिंग ठीक नहीं है तभी रीप्रोग्रामिंग की नीड आई। तो रीप्रोग्रामिंग करते वक्त ये ज़रूर क्लैरिटी होनी चाहिए कि आपको चाहिए क्या। फीड वही कीजिए अपने subconscious mind में जो आप सुनना चाहते हैं, देखना चाहते हैं, फील करना चाहते हैं, क्योंकि अगर आप फिर से गलत कुछ फीड कर देंगे तो आपकी सफरिंग बढ़ जाएगी और धीरे-धीरे आपकी हिम्मत टूटने लगेगी। तो यहाँ पर आपके subconscious mind की गलती नहीं है, आपको कॉन्शियसली सोच समझ कर बहुत अच्छी तरीके से अंदर कोई चीज़ जाने देनी है, यानी कि तभी उसको प्रैक्टिस में लेकर आना है, क्योंकि एक बार subconscious mind किसी भी तरीके से प्रोग्राम हो जाता है तो वो फिर, क्योंकि उसके पास अपना कोई विजडम नहीं होता, वो तो जो आपने उसमें डंप किया है, डाला है, प्रैक्टिस कराई है, उसी को ही आपको बार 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 रिफ्लेक्ट करता रहता है। तो आपको उससे सही रिफ्लेक्शन चाहिए, तो आपको सही तरीके से उसकी प्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी। तो ये तरीके मैंने आपको बताए हैं जिससे आप आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा और आप अपने subconscious mind को अच्छी तरीके से प्रोग्राम कर लेंगे। इस वीडियो को सबके साथ शेयर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में, खास ख्याल रखिएगा।